Hello everyone, welcome back to my channel skillark. मैं हूं प्रियंका और जो आज की हमारी क्लास रहेगी, इस क्लास में Exercise 15.1 के हमारे दो क्वेश्चन बचे हुए हैं। इन दोनों क्वेश्चन को आज की क्लास में हम कंप्लीट करेंगे। बाकी पिछली क्लास में हमने क्वेश्चन नंबर 9 और 10 कंप्लीट कर लिया था। तो ये दोनों जो क्वेश्चन थे इनमें कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन वाला डेटा दिया हुआ था और हमको mean deviation about mean find करना था। तो मैंने ये दोनों क्वेश्चन पिछले वीडियो में समझाए हैं, तो पिछला वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आपको लिंक मिल जाएगी, यहाँ से आप पिछला वीडियो देख सकते हैं। बाकी जितने भी चैप्टर हमारे कंप्लीट होते जा रहे हैं, ऑलमोस्ट सभी चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं हमारे। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको चैप्टर वाइज playlist की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आपको जो भी चैप्टर देखना है आप आसानी के साथ देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने लिया है क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 में बोला गया है find the mean deviation about median. तो mean deviation फाइंड करना है लेकिन अबाउट मीडियन, मतलब सबसे पहले जो भी हमारे पास डेटा है इस डेटा के लिए हमको मीडियन फाइंड करना है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप डेटा देखें तो यहाँ पर हमको एक्स की वैल्यू नहीं दी, यहाँ पर जो भी डेटा दिया है वो हमको क्लास इंटरवल्स में दिया है। ठीक है, तो जब क्लास इंटरवल्स में डेटा दिया होता है तब हम मीडियन कैसे फाइंड करते हैं। तो मीडियन के लिए फॉर्मूला होता है हमारा, यहाँ लिख देती हूँ मैं, L plus capital N upon two minus C upon F into H. ठीक, क्लियर है ना। सो ये हमारा फॉर्मूला होता है, इससे हम मीडियन फाइंड करेंगे। कहने का मतलब ये कि ये सारी चीज़ें हमारे पास होनी चाहिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर आप देखें ये कैपिटल एन है, कैपिटल एन मतलब कि सारी की सारी फ्रीक्वेंसी का सम। तो नंबर ऑफ गर्ल्स मतलब ये है हमारी फ्रीक्वेंसी एफ आई, इन सभी का आप सम फाइंड करेंगे मतलब समेशन एफ। तो summation F I equal to, इन सभी को आप ऐड करेंगे तो हमको मिलेगा 50, I equal to one to N. ठीक, तो समेशन एफ आ गया। अब सबसे पहले हम फाइंड करते हैं एन अपॉन टू, तो जो जो वैल्यू लगेंगी वो हम यहाँ पर फाइंड करेंगे एन अपॉन टू। लेकिन उसके पहले यहाँ पर हमको एक्स की वैल्यू चाहिए, क्योंकि हमारे पास मेन एक्स की वैल्यू तो है ही नहीं, तो एक्स की वैल्यू चाहिए हमको और क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी। तो एक्स की वैल्यू यानी कि मिड वैल्यू हम कैसे फाइंड करते हैं, मिड वैल्यू तो सभी जगह एक जैसे ही फाइंड करते हैं। जो भी क्लास इंटरवल होता है तो दोनों को ऐड करो, टू से डिवाइड करो, तो zero plus ten upon two यानी कि टेन अपॉन टू, तो यहाँ आ जाएगा five, ten plus twenty thirty upon two fifteen. इसी तरीके से यहाँ ट्वेंटी फाइव, यहाँ थर्टी फाइव, यहाँ फोर्टी फाइव और यहाँ फिफ्टी फाइव। ठीक है, इन दोनों को ऐड करो, टू से डिवाइड करो, इन दोनों को ऐड करो, टू से डिवाइड करो, इस तरीके से ये सारी वैल्यूज आ गई। ठीक, अब हमको चाहिए क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी। तो क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी हम कैसे फाइंड करते हैं, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी से ही फाइंड करेंगे, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है, ठीक है। <clears throat> तो ध्यान से देखें, ये six as it is, six plus eight fourteen, fourteen plus fourteen twenty eight, twenty eight plus six forty four, forty four plus four forty eight, forty eight plus two fifty. Clear, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखें क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का सबसे लास्ट वाला टर्म जो आया वो फिफ्टी आया है और समीशन एफ भी हमारा फिफ्टी है, मतलब हमारी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी करेक्ट है, ठीक। अब हम फाइंड करेंगे एन अपॉन टू, तो यहाँ पर ध्यान से देखें, सबसे पहले एन अपॉन टू फाइंड करेंगे। कैपिटल एन मतलब समीशन एफ मतलब फिफ्टी अपॉन टू, तो फिफ्टी अपॉन टू मतलब ट्वेंटी फाइव। अब हम ये देखेंगे कि ये जो ट्वेंटी फाइव है ये क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में कहाँ आ रहा है, तो यहाँ पर देखें, यहाँ पर भी नहीं, यहाँ पर भी नहीं, बट यहाँ पर आएगा ट्वेंटी फाइव, ये नंबर यहाँ आएगा, ठीक है। इसके करस्पॉन्डिंग वाली फ्रीक्वेंसी ये रहेगी, क्योंकि फ्रीक्वेंसी तो ये है, तो ये रही हमारी फ्रीक्वेंसी, मतलब जो एफ है वो हो जाएगा हमारा फोर्टीन, फ्रीक्वेंसी फोर्टीन आ गई। इसके करस्पॉन्डिंग वाली आपकी क्लास इंटरवल ट्वेंटी टू थर्टी, इसकी लोअर लिमिट जो रहेगी वो एल हो जाएगा, क्योंकि ये जो फॉर्मूला है इसकी वैल्यूज चाहिए, तो जो एल है वो हो जाएगा ट्वेंटी, यानी लोअर लिमिट ही लेना, इस चीज़ का ध्यान रख। ट्वेंटी टू थर्टी में लोअर लिमिट है ये, अपर लिमिट है ये, तो हमारा एल हो गया थर्टी, तो एल आ गया हमारा, एफ आ गया हमारा, और क्या चाहिए एच, तो इनमें सभी में डिफरेंस कितने का है, टेन का, तो हमने एच हमारा आ गया टेन। और हमको क्या चाहिए सी, मतलब क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी, तो क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी ये ना लेके इसके जस्ट एक ऊपर वाली लेते हैं, मतलब फोर्टीन, तो सी आ गया हमारा फोर्टीन। क्लियर, समझ में आ गई बात। बस ये सारी वैल्यूज को आपको फॉर्मूले में पुटअप कर देना है और आ गई आपकी मीडियन, ठीक। तो समझ में आई बात कैसे फाइंड करते हैं, बाकी क्लास टेंथ में तो आपने ये चीज़ देखी है, कोई नई नहीं है ये चीज़ आपके लिए, है ना, ठीक। तो ये मैं हटा देती हूँ, ये मैंने इसलिए बनाया था ताकि आपको एटलीस्ट समझ में आ सके, है ना। तो सबसे पहले तो एन अपॉन टू जो भी आया है उसको देखेंगे क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में कहाँ आ रहा है, फिर उसके करस्पॉन्डिंग वाली फ्रिक्वेंसी और उसी के करस्पॉन्डिंग क्लास इंटरवल की लोअर लिमिट एल हो जाएगी, ठीक, और क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी उसके जस्ट ऊपर वाली लेनी है, ठीक, और एच इनके बीच का डिफरेंस, ठीक। अब ये सारी वैल्यूज को हम यहाँ पुट अप करेंगे तो ध्यान से देखें, L thirty plus N upon two पहले फाइंड कर चुके हैं ट्वेंटी फाइव माइनस सी, सी मतलब हमारा फोर्टीन अपॉन एफ मतलब फोर्टीन इंटू एच कितना है टेन, ठीक, क्लियर। अब देखो आगे thirty plus twenty five minus fourteen आ जाएगा इलेवन अपॉन फोर्टीन, और चाहे तो देखो टू फाइव ज़ार टेन, टू सेवन ज़ार फोर्टीन, ठीक, और ट्वेंटी फाइव माइनस फोर्टीन आ गया इलेवन, इलेवन इंटू फाइव और अपॉन में बचा सेवन। देखो यहीं पर बता देती हूँ फिर से, यहाँ पर हमने क्या किया, ये जो टेन था इसको टू से कैंसिल करा और इसको टू फाइव ज़ार टेन, टू सेवन ज़ार फोर्टीन, ठीक। अब ट्वेंटी फाइव माइनस फोर्टीन करेंगे तो आएगा eleven, eleven into five fifty five upon seven, fifty five upon seven करेंगे तो आपको मिलेगा प्लस। तो देखो जब आप 55 को 7 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ आएगा seven point eight five seven one and so on, ठीक। तो इसको मैं कहाँ लिखूँ, इसको मैं यहाँ लिख रही हूँ। तो देखो इसके बाद का यहाँ कर रही हूँ, ये तो सारी वैल्यूज हैं जो हमने पुटअप करी हैं। सो यहाँ पर आ जाएगा thirty plus seven point eight five seven one and so on, कई सारे नंबर हैं लेकिन हम डेसिमल के थ्री प्लेस तक ही ले रहे हैं, डेसिमल के टू प्लेस तक ही ले रहे हैं। तो यहाँ पर ये जो नंबर है ये फाइव से बड़ा है इसलिए ये हो जाएगा सेवन पॉइंट एट सिक्स, तो ये हो जाएगा thirty seven point eight six median. तो मीडियन आ गई आपकी थर्टी सेवन पॉइंट एट सिक्स, ठीक। बस अब क्या करना है, अब आप फाइंड करो X I minus median, median जितनी है उतना ही लिखेंगे हम value, thirty seven point eight six, modulus लगा दो, ठीक। इसके बाद नेक्स्ट क्या फाइंड करेंगे, F I into modulus X I minus median, median हमारी यही आई है वही लिखेंगे हम, thirty seven point eight six modulus, clear, ठीक है। बस अब इसको सॉल्व करेंगे हम। सो, अब नेक्स्ट स्टेप हम क्या करेंगे, एक्स आई माइनस एम मतलब मीडियन, और मीडियन की वैल्यू आई है थर्टी सेवन पॉइंट एट सिक्स, तो एक्स की वैल्यू तो हमारी चेंज होती जाएंगी। तो देखें ज़रा, X I minus thirty seven point eight six मतलब five minus thirty seven point eight six, तो ये आ जाएगा thirty two point eight six, clear. Minus का आएगा लेकिन मॉडुलस के कारण प्लस का, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अब एक क्या गलती हुई है हमारी, यही वाला क्लास इंटरवल था जिससे हमने लोअर लिमिट ली थी, तो लोअर लिमिट हमारी ट्वेंटी और मैंने क्या लिखा यहाँ पर थर्टी, जिसके कारण सॉल्यूशन में कुछ मिस्टेक हुई है छोटी सी। तो ध्यान दें हमारी लोअर लिमिट है ट्वेंटी, मतलब कि यहाँ लोअर लिमिट हमारी ट्वेंटी आनी थी, मैंने गलती से थर्टी लिख दिया था, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आएगा ट्वेंटी सभी जगह, बाकी और कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ट्वेंटी। और यहाँ पर भी क्या आएगा twenty. So answer median आएगी twenty seven point eight six, बाकी कुछ भी गलत नहीं। ठीक, समझ में आई बात, क्लियर। यहाँ पर हमारी 25 जो वैल्यू है वो इसके करस्पॉन्डिंग आई, इसके करस्पॉन्डिंग ये हमारी फ्रीक्वेंसी आ गई एफ, इसी के करस्पॉन्डिंग हमारी क्लास इंटरवल लेना है। क्लास इंटरवल की लोअर लिमिट मतलब 20, बट मैंने यहाँ पर ध्यान नहीं दिया और 30 लिख दिया। ठीक है, तो यहाँ पर आएगा अपना 20, क्योंकि लोअर लिमिट ही लेते हैं, तो एल आ गया 20, बाकी सब करेक्ट है, कुछ भी दिक्कत नहीं है। ठीक, फॉर्मूले में जब हमने वैल्यू रखी तो यहाँ की कैलकुलेशन सब सही है, बस यहाँ पर तो हमारा ये चल ही रहा था आखिर तक। ठीक है, तो 20 20 20 और ये 20, बस लास्ट में इसको ऐड करेंगे तो 27.86 आएगा, बाकी कोई भी मिस्टेक नहीं। ठीक, बस अकेली मीडियन हमारी चेंज हो गई है 27.86, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका 22.86। ठीक, क्लियर, बस। ठीक, आगे सॉल्व करें। चलो अब हमको आगे क्या करना है, fifteen, fifteen minus twenty seven point eight six, ये आ जाएगा ट्वेल्व पॉइंट एट सिक्स। फिर इसके बाद twenty five minus twenty seven point eight six, ये आ जाएगा टू पॉइंट एट सिक्स। ठीक है, फिर thirty five minus twenty seven point eight six, तो ये आएगा सेवन पॉइंट वन फोर। फिर forty five minus twenty seven point eight six, seventeen point one four. Fifty five minus twenty seven point eight six, twenty seven point one four. Clear, ठीक, समझ में आ गई बात। तो इस तरीके से हमने X I minus X, sorry, X I minus M मतलब मीडियन भी फाइंड कर लिया। अब अगली step F I into X I minus median find करना है, तो मल्टीप्लाई करेंगे। तो चलो मल्टीप्लाई करते हैं, तो मैं मल्टीप्लाई करके लिख देती हूँ, ठीक है, डायरेक्ट। तो यहाँ पर हमने क्या करा, ये हमारी रही फ्रीक्वेंसी, ये फ्रीक्वेंसी का और इनका मल्टीप्लाई करा, सिक्स का इसमें करा, एट का इसमें करा, fourteen into two point eight six, sixteen into seven point one four, four into seventeen point fourteen, two into twenty seven point one four, इनका मल्टीप्लाई कर लिया और इन सभी को ऐड कर दिया। तो हमको क्या मिल गया, summation F I into X I minus M, ये मेन वैल्यू मिल गई। अब हम फाइंड कर लेंगे, यहाँ फाइंड कर रही हूँ mean deviation about median. Formula क्या होता है, one upon capital N summation F I into X I minus M, ठीक, I equal to one to N. So value put up करेंगे one upon capital N, capital N mean summation F fifty इंटू इसकी वैल्यू हमने फाइंड करी five one seven point one six, तो five one seven point one six, तो ये हो जाएगा five one seven point one six upon fifty, ये आ जाएगा आपका आंसर। ठीक है, जब फिफ्टी से आप इसमें डिवाइड करेंगे तो ये आएगा, और आपकी बुक में दिया हुआ है टेन पॉइंट थ्री फोर डेसिमल के टू प्लेस तक। ठीक है, समझ में आ गई बात। So mean deviation about median find करना था क्वेश्चन नंबर इलेवन में। ठीक है, जिन लोगों को समझ में आ गया है वीडियो को आगे बढ़ा के देखें, जिनको नहीं आया है या थोड़ा बहुत कुछ डाउट रह गया है तो एक बार जल्दी से मैं इसको आपको समझा रही हूँ, समझ लें। देखिए ये आपको दिया हुआ था मार्क्स और नंबर ऑफ गर्ल्स। ठीक है, तो नंबर ऑफ गर्ल्स या फिर जो भी चीज़ है वो हमारी होती है फ्रीक्वेंसी, तो ये हो गई फ्रीक्वेंसी। सबसे पहले इसको आप ऐड कर लो तो ये हो गया फिफ्टी। अब mean deviation about median find करना है, तो जब क्लास इंटरवल में डेटा दिया हो तो mean deviation about median अगर फाइंड करना है, सबसे पहले मीडियन फाइंड करना होगा, और मीडियन फाइंड करते हैं इस फॉर्मूले से, मतलब ये सारी वैल्यू आपको चाहिए। ठीक, तो हमने क्या करा, सबसे पहले तो एक्स की वैल्यू फाइंड करी। एक्स की वैल्यू कैसे फाइंड करते हैं, इन दोनों को ऐड करो, टू से डिवाइड करो फाइव, इन दोनों को ऐड करो, टू से डिवाइड करो फिफ्टीन, इसी तरीके से ये सारी वैल्यू आ गई एक्स की। ठीक है, अब इसके बाद हमने क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी फाइंड करी, तो क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी फ्रिक्वेंसी से ही फाइंड करेंगे। Six as it is, six plus eight fourteen, fourteen plus fourteen twenty eight, twenty eight plus sixteen forty four, forty four plus four forty eight, forty eight plus two fifty, cumulative frequency आ गई। अब नेक्स्ट काम हमारा क्या होता है कि यहाँ पर जो भी हमारा समीशन एफ है या लास्ट टर्म जो है ये होता है हमारा N, N upon two find करो, एन अपॉन टू कितना आ गया हमारा ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव को देखेंगे क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में कहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा था। इसके करस्पॉन्डिंग की फ्रीक्वेंसी यानी एफ, तो हमने एफ लिख लिया फोर्टीन। इसी के करस्पॉन्डिंग क्लास इंटरवल तो ट्वेंटी टू थर्टी से लोअर लिमिट लेंगे हम, लोअर लिमिट जो भी रहे, तो यहाँ पर लोअर लिमिट ट्वेंटी थी, हमने ट्वेंटी लिखा। ठीक <clears throat> इसके बाद एच यानी इनके बीच का जो भी डिफरेंस है, तो यहाँ पर भी सभी जगह टेन का डिफरेंस है। ठीक है, तो एच आ गया टेन, और क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी हम ये नहीं लेके इसके जस्ट एक ऊपर वाली लेते हैं, तो क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी ये सारी वैल्यू फॉर्मूले में रखी, इनको सॉल्व करा। ठीक है, तो <clears throat> यहाँ पर जब 55 से सेवन में डिवाइड, सेवन से 55 में डिवाइड किया तो seven point eight five seven one and so on और कई सारे नंबर आ रहे थे, तो हमने डेसिमल के टू प्लेस तक ही लिखा seven point eight five seven one. तो यहाँ पर जो नंबर होता है अगर वो फाइव या फाइव से बड़ा होता है तो उसमें हम एक ऐड कर देते हैं, तो सेवन पॉइंट एट और यहाँ पर एक ऐड कर दिया तो एट सिक्स आ गया। ठीक है, तो सेवन पॉइंट एट सिक्स हमने ले लिया, चाहे तो एट फाइव भी ले लें, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, क्लियर? ठीक है, अब इसके बाद यहाँ 20 प्लस 7.86 ऐड करेंगे तो 27.86 मीडियन आ गई हमारी। फिर हमने क्या फाइंड करा, एक्स आई माइनस मीडियन, ठीक है, मॉडुलस लगा के तो ये फाइंड कर लिया। फिर F I into X I minus median, तो इनका मल्टीप्लाई कर लिया, किसका, फ्रीक्वेंसी का और इस वाले कॉलम का मल्टीप्लाई करा, इन सभी को ऐड करा तो ये आ गया हमारा F I into X I minus M, ये वैल्यू पुटअप करी, one upon capital N, capital N means fifty, fifty से इसमें डिवाइड करा तो ten point three four three two आ रहा है, और बुक में देखेंगे तो टेन पॉइंट थ्री फोर यानी डेसिमल के टू प्लेस तक ही दिया हुआ है, खत्म। ठीक है, तो ये हमारा क्या आ गया, mean deviation about median. ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 11 हमारा कंप्लीट हो गया है। नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। अब हम देखेंगे next question, question number 12। सो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 में बोला गया है calculate the mean deviation about median. मतलब यहाँ पर क्या फाइंड करना है, mean deviation फाइंड करना है, लेकिन about median. So, uh, mean deviation about median age for the age distribution of 100 persons given below. यानी कि यहाँ, यहाँ पर हमको mean deviation about median find करना है और मीडियन एज बताना है यहाँ पर हमको। ठीक है, तो चलो करते हैं। So mean deviation about median. So अब आप बोलेंगे कि ये हमने जगह क्यों छोड़ी है, तो उसका रीज़न क्या है कि यहाँ पर अगर आप क्लास इंटरवल को देखें ध्यान से तो ये कंटिन्यूअस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखें यहाँ क्या है 16 टू 20 और जो नेक्स्ट है वो 21 टू 25 आ गया है। तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करते हैं, क्लास टेंथ में भी हमने किया था कि हम क्या करते हैं, जो लोअर लिमिट होती है उसमें से 0.5 माइनस करते हैं और इसमें 0.5 ऐड करते हैं। ये लोअर लिमिट है, ये अपर लिमिट है, तो लोअर लिमिट में से 0.5 माइनस करेंगे, अपर लिमिट में 0.5 ऐड करेंगे। इससे जो आपका ये डिस्ट्रीब्यूशन है ये कंटिन्यूअस हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका जो भी डिस्ट्रीब्यूशन है वो कंटिन्यूअस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन ही होना चाहिए अगर क्लास इंटरवल में दिया है तो। तो यहाँ पर 16 टू 20 है, बट यहाँ 20 नहीं है, यहाँ 21 है, यहाँ 25, तो यहाँ देखो 26 है। बाकी अभी तक के क्वेश्चन में आपने देखा होगा 0 टू 10, फिर 10 से स्टार्ट होता है 10 टू 20, फिर 20 टू 30, फिर 30 टू 40, 40 टू 50, यानी कंटिन्यूअस। ठीक है, बट ये कंटिन्यूअस नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इसमें 0.5 माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा 15.5 टू 20 में 20, 20 में आप 0.5 ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा 20.5, फिर इसमें से आप माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा 20.5, तो देखो बन गया कंटिन्यू टू 25.5। फिर 26 में से 0.5 हटाएंगे तो 25.52 और इसमें 0.5 ऐड करेंगे तो 30.5, तो देखो कंटिन्यू बन गया।
ठीक है, तो कंटिन्यूअस बनाना पड़ेगा आपको, अगर नहीं है तो। ठीक, फिर थर्टी वन में से पॉइंट फाइव हटाओ तो ये हो जाएगा थर्टी पॉइंट फाइव, यहाँ हो जाएगा थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, यहाँ पर ये हो जाएगा thirty five point five to forty point five और यहाँ पर हो जाएगा forty point five to forty five point five, यहाँ पर हो जाएगा forty five point five to fifty point five और fifty point five to fifty five point five. तो ये कंटिन्यूस हो गया अब। तो ये हो गई हमारी एज इन ईयर्स। ठीक है, तो अब इसका यूज करना है, अब इसको भूल जाओ। ठीक, क्लियर। चलो, सो नंबर्स हमको दिए हुए हैं, यानी कि फ्रीक्वेंसी हमारी, ठीक है, और क्वेश्चन में हमको पहले से ही बोला गया है कि टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स कितने हैं, हंड्रेड, मतलब इन सभी का सम क्या होगा हमारा हंड्रेड। तो क्वेश्चन में ही ये चीज़ हमको दी है, इसलिए मैंने डायरेक्ट हंड्रेड लिख लिया, इसको ऐड नहीं किया। ठीक, चलो अब हमको क्या करना है, हमको मीडियन फाइंड करना है, और मीडियन फाइंड करने के लिए हमारा फॉर्मूला क्या होता है, मीडियन फाइंड करने का वही फॉर्मूला होता है हमारा L plus N upon two minus cumulative frequency upon frequency into H. तो ये सारी वैल्यूज हमको चाहिए। इसके लिए सबसे पहले हमको एक्स चाहिए और क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी चाहिए। एक्स किससे फाइंड करेंगे, इसी से फाइंड करेंगे। ठीक है, क्लियर। तो चलो करते हैं फाइंड। तो एक्स की वैल्यू कैसे फाइंड करते हैं, इन दोनों को ऐड करो, टू से डिवाइड करो, तो ये कितना हो जाएगा आपका, जब आप इन दोनों को ऐड करेंगे तो यहाँ पर आएगा थर्टी सिक्स पॉइंट ज़ीरो। ठीक है, thirty six point zero upon two, तो थर्टी सिक्स पॉइंट ज़ीरो का तो कोई मतलब है नहीं, thirty six upon two eighteen. इसी तरीके से इन दोनों को ऐड करो, टू से डिवाइड करो, इन दोनों को ऐड करो, टू से डिवाइड करो, इन दोनों को ऐड करो, टू से डिवाइड करो, इस तरह से आपको ये वैल्यू मिल जाएंगी। मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ, ठीक है, आप कर ही लेंगे आप। ठीक, क्लियर। इन दोनों को ऐड करा, टू से डिवाइड करा, इन दोनों को ऐड करा, टू से डिवाइड करा तो ये मिला, इन दोनों को ऐड करा, टू से डिवाइड करा तो ये मिला। इसी तरीके से ये सारी वैल्यूज एक्स की आ गई। अब हमको क्या फाइंड करना है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी फाइंड करते हैं। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे फाइंड करते हैं, फ्रीक्वेंसी से ही फाइंड करेंगे। ठीक है, तो चलो करते हैं। ये five as it is, six plus five eleven, eleven plus twelve twenty three, ठीक है, फिर twenty three plus fourteen thirty seven, ठीक, thirty seven plus twenty six सिक्सटी थ्री, ठीक। इसके बाद sixty three plus twelve seventy five, ठीक, seventy five plus sixteen ninety one, ninety one plus nine hundred. तो क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी का लास्ट टर्म और फ्रिक्वेंसी का टोटल सेम आ रहा है, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी हमारी करेक्ट है, ठीक। अब हमको क्या फाइंड करना है, हमको सबसे पहले मीडियन फाइंड करना है। हमारा एक्स आ गया, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी आ गई। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, एन अपॉन टू करेंगे। सो यहाँ पर मैं वैल्यूज फाइंड कर रही हूँ। देखो एन अपॉन टू, एन कितना है आपका हंड्रेड, तो हंड्रेड अपॉन टू मतलब कि आ गया फिफ्टी। अब ये फिफ्टी हम कहाँ देखते हैं, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में कहाँ आ रहा है, तो इधर तो आएगा नहीं, यहीं आएगा फिफ्टी। इसके करस्पॉन्डिंग वाली फ्रिक्वेंसी, तो फ्रिक्वेंसी का कॉलम ये है, तो इसके करस्पॉन्डिंग फ्रिक्वेंसी ये हो गई, मतलब हमारा एफ आ गया, एफ कितना आ गया ट्वेंटी सिक्स। इसके करस्पॉन्डिंग क्लास इंटरवल ये है, ठीक है, इसकी लोअर लिमिट, अब गलती नहीं करना, इसकी लोअर लिमिट है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, सो हमारा एल हो जाएगा थर्टी फाइव पॉइंट फाइव और एच कितना है, इनमें सभी में डिफरेंस आप देखेंगे सभी में फाइव फाइव का डिफरेंस है, तो एच हो गया फाइव और क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी इसके जस्ट ऊपर, तो सी हो गया हमारा कितना थर्टी सेवन। सारी वैल्यूज आ गई। अब बस फॉर्मूले में वैल्यू पुटअप करके मीडियन फाइंड करना है, तो यहाँ पर हम मीडियन फाइंड करेंगे। फॉर्मूला ये है, मैं दोबारा नहीं लिख रही हूँ, सिर्फ डायरेक्ट फॉर्मूले में वैल्यू पुटअप कर रही हूँ, ठीक, क्लियर। तो देखो एल प्लस, तो एल कितना है thirty five point five, so thirty five point five plus N upon two, तो एन अपॉन टू हमने फाइंड करा fifty, fifty minus cumulative frequency कितनी है थर्टी सेवन अपॉन फ्रीक्वेंसी कितनी है ट्वेंटी सिक्स इंटू एच कितना है फाइव। बस इसको सॉल्व करना है, हमको मिल जाएगी हमारी मीडियन, ठीक। सो, अब आगे बढ़ते हैं, देखें ज़रा थर्टी फाइव पॉइंट फाइव को तो एज इट इज़ रहने दो, फिफ्टी में से थर्टी सेवन माइनस होगा तो यहाँ आ जाएगा thirteen upon twenty six as it is into five. So thirteen से ट्वेंटी सिक्स कैंसिल हो जाएगा, थर्टीन टू ज़ार ट्वेंटी सिक्स, तो ये आ गया फाइव अपॉन टू, मतलब thirty five point five plus five upon two, ठीक, thirty five point five as it is plus thirteen one ज़ार थर्टीन, थर्टीन टू ज़ार ट्वेंटी सिक्स, तो यहाँ बचा five upon two, five upon two मतलब thirty five point five, five upon two मतलब two point five, two two ज़ार फोर, टू फाइव ज़ार टेन, इनको आप ऐड कर लो thirty eight point five, ओ सॉरी थर्टी एट पॉइंट जीरो मतलब थर्टी एट, तो मीडियन आ गई आपकी थर्टी एट, क्लियर।
ठीक ठीक है ना, थर्टी एट पॉइंट जीरो आया है तो थर्टी एट ही रहेगा, पॉइंट के बाद जीरो लगाने का तो कोई मतलब नहीं है। तो मीडियन आ गई हमारी। और ये समझ में आया क्या हुआ, फिफ्टी में से थर्टी सेवन माइनस करा तो थर्टीन आया, अपॉन में ट्वेंटी सिक्स था तो थर्टीन वन ज़ार थर्टीन, थर्टीन टू ज़ार ट्वेंटी सिक्स, मल्टीप्लाई में फाइव था तो ऊपर तो कुछ बचा नहीं, तो फाइव वन ज़ार फाइव अपॉन टू, फाइव अपॉन टू मतलब टू पॉइंट फाइव, तो थर्टी फाइव पॉइंट फाइव और टू पॉइंट फाइव को आप ऐड करेंगे तो मिलेगा थर्टी एट पॉइंट जीरो, और थर्टी एट के बाद पॉइंट में जीरो का कोई मतलब नहीं है तो थर्टी एट, तो मीडियन आ गई। चलो अब यहाँ पर क्या फाइंड करना है, X I minus median, median आई है थर्टी एट, ये मॉडुलस लगा दो, ठीक, इसको हटा दो। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ हम क्या फाइंड करेंगे, F I into modulus X I minus median, median है थर्टी एट, ठीक। तो चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ X I minus thirty eight, X की वैल्यू रही ये, तो बस एटीन माइनस थर्टी एट ट्वेंटी, यहाँ आ जाएगा fifteen, ten, five, thirty eight minus thirteen zero, five, ten, fifteen. समझ में आई बात, क्या करा हमने, eighteen minus thirty eight twenty, twenty three minus thirty eight fifteen, twenty eight minus thirty eight ten, thirty three minus thirty eight five, thirty eight minus thirty eight zero, forty three minus thirty eight five, forty eight minus thirty eight ten, fifty three minus thirty eight fifteen. ठीक, क्लियर। अब हम क्या करेंगे, इसका और फ्रीक्वेंसी का मल्टीप्लाई करेंगे। तो चलो मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये हटा देती हूँ मैं ना, ये तो हमने मीडियन फाइंड करने के लिए किया था। तो किसका मल्टीप्लाई करना है हमको, फ्रीक्वेंसी का और इसका। तो चलो करते हैं। देखो फाइव इंटू ट्वेंटी हंड्रेड, ठीक, six into fifteen ninety, ten into twelve one twenty, fourteen into five seventy, twenty six into zero zero, ठीक है, twelve into five sixty, sixteen into ten one sixty, nine into fifteen one thirty five. अब इन सभी को ऐड कर देंगे, तो हमको मिल जाएगा सेवन थर्टी फाइव। ठीक, बस यही मेन चीज़ होती है, आ गई। अब हम फाइंड करते हैं mean deviation about median. Formula क्या होता है, one upon capital N summation I equal to one to N F I into modulus X I minus median. बस इस फॉर्मूले में वैल्यू रखेंगे, ठीक है। तो जगह नहीं है इसलिए मैं यहीं पर कर रही हूँ। तो one upon capital N, capital N mean summation F, तो ये हंड्रेड और इसकी value seven thirty five. So one upon hundred into seven thirty five मतलब सेवन थर्टी फाइव अपॉन हंड्रेड, तो ये आ जाएगा सेवन पॉइंट थ्री फाइव। ठीक है, मतलब हमारा mean deviation about median आ गया सेवन पॉइंट थ्री फाइव। क्लियर। तो यही हमको बोला था कि हमको क्या फाइंड करना है, mean deviation about median age. ठीक, समझ में आ गई बात। तो mean deviation about median age का मतलब ये है कि ये हमको एज दी हुई थी, ठीक है। तो जो डेटा है अगर वो एज में दिया रहेगा तो जो हमारी मीडियन आएगी वो भी एज में ही आएगी। अगर डेटा हमको रुपीज़ में दिया जाएगा तो अगर मीडियन हम फाइंड करेंगे तो मीडियन भी रुपीज़ में ही आएगी। ठीक है, इस तरीके से चलती हैं चीज़ें। तो ये हमको जो डेटा दिया था ये एज में दिया था, इसलिए ये जो हमारी mean deviation about median age है ये भी आएगा एज में सेवन पॉइंट थ्री फाइव। ठीक है, फाइंड कर लिया हमने। ठीक है, तो नोट करना है तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। ठीक है, बाकी बहुत ज़्यादा हौच पौच हो गया है, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखें आप, यहाँ से हमने स्टार्ट करा median L plus N upon two minus C upon F into H, ये फॉर्मूला है मीडियन का। मीडियन फाइंड करने के लिए सबसे पहले एन अपॉन टू फाइंड किया, और इसका ध्यान रखना है आपको, अगर क्लास इंटरवल में दिया है तो आपको देखना है कि वो कंटिन्यूस है कि नहीं। यहाँ कंटिन्यूस नहीं थी, इसीलिए लोअर लिमिट में से हमने माइनस किया जीरो पॉइंट फाइव और अपर लिमिट में जीरो पॉइंट फाइव ऐड करा। क्लियर? ठीक, इस तरीके से हमारा जो क्लास इंटरवल है देखो कंटिन्यू हो गए। फिर एफ था हमारे पास, एक्स की वैल्यू फाइंड करी, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी फाइंड करी, एन अपॉइंट टू से फिफ्टी मिला, यहाँ देखा फिफ्टी कहाँ आ रहा है, इसके करस्पॉन्डिंग वाली फ्रिक्वेंसी, इसके करस्पॉन्डिंग वाली क्लास इंटरवल की लोअर लिमिट एल, इनमें डिफरेंस एच, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी इसके जस्ट ऊपर वाली। इस तरीके से फॉर्मूले में वैल्यू रखी, मीडियन आ गई थर्टी एट पॉइंट जीरो मतलब थर्टी एट। फिर हमने एक्स आई माइनस मीडियन यानी X I minus thirty eight find करा, फिर F I into X I minus median find करा, जिससे हमको ये वैल्यूज मिली और इन सभी को ऐड करा तो सेवन थर्टी फाइव। सो फॉर्मूले में वैल्यू रखी सेवन थर्टी फाइव अपॉन हंड्रेड मतलब सेवन पॉइंट थ्री फाइव, ये आ गया हमारा mean deviation about median age. ठीक, क्लियर, समझ में आ गई बात। सो नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। बाकी ये जो क्वेश्चन था ये हमारी Exercise 15.1 का लास्ट क्वेश्चन था। सो आई होप कि Exercise 15.1 में जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको समझाए हैं, सारे के सारे जो कॉन्सेप्ट हैं, सारी के सारी जो चीज़ें हैं वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आई होंगी। वीडियो भी पसंद आया होगा आज का, और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिए। इसके अलावा अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के और वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।